नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रेम विवाह में यदि दो राशियां हैं, एक राशि यदि कन्या राशि है और दूसरी यदि कुंभ राशि है, तो उनका जो प्रेम विवाह का वैवाहिक सहजीवन होगा वो किस प्रकार का होगा। ऐसी कौन सी बात है जिसके ऊपर अमल करना चाहिए, दोनों राशि की एक्सपेक्टेशन क्या होती है, दोनों राशि का संपूर्ण व्यक्तित्व क्या होता है, सभी सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का प्रेम विवाह का वैवाहिक सहजीवन किस प्रकार का होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कन्या और कुंभ राशि के बारे में। कन्या राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में छठे भाव में आने वाली यह राशि है, स्त्री राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो बुध है। इस राशि का जो तत्व है पृथ्वी तत्व है और ये जो राशि है वो द्विस्वभाव की राशि है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात इस राशि के बारे में देखी जा सकती है वो होती है इनकी वाणी। इनकी जो वाणी होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है, शब्दों पर जो पकड़ होती है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, इनमें ग्रास्पिंग पावर काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति इस राशि की काफ़ी अच्छी होती है। बचपन से ही क्यों, कब, कैसे, कहाँ से, इस प्रकार क से शुरू होने बहुत सारे प्रश्न इनके पास होते हैं और उसको उसके जो उत्तर है वो भी वो जान जानते हैं या फिर जान कर रहे थे। इस वजह से इनके होता क्या है कि करीबन हर क्षेत्र के बारे में इनका तो जो नॉलेज होता है वो काफ़ी अच्छा होता है और इसी का जो उपयोग होता है वो कम्युनिकेशन में काफ़ी अच्छे तरीके से देखा जा सकता है। इसी वजह से इनकी जो इमेज होती है समाज में वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। हंस कर बोलना और अपनी अपनी जो बात है वो काफ़ी ईजीली सामने वाले के सामने वाले के सामने रखना, ये जो बात है वो इनमें काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। मुद्दा चाहे कितना भी कॉम्प्लिकेटेड हो, कितना भी सीरियस हो, लेकिन उसको इजीली सामने वाले के पास एक्सप्लेन करके ये जो काबिलियत है वो इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। डिप्लोमेटिक नेचर इनमें देखा जा सकता है। रहन सहन के मामले में अगर देखा जाए तो रहन सहन के मामले में ये जो राशि है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव देखी नहीं जाती। हालांकि इस राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, उत्तरा, हस्त और चित्रा। इसमें जो चित्रा नक्षत्र होता है इनका जो सौंदर्य होता है वो काफ़ी ज़्यादा मैग्नेटिक होता है, लेकिन इनका जो थोड़ा नेचर होता है थोड़ा सा तीखा होता है। अब ये जो तीखापन है वो थोड़ा सा इनके वाणी में भी आता है या फिर दिखाई दे सकता है। लेकिन ये जो चित्रा नक्षत्र है वो इनके ड्रेसिंग या फिर इनका जो भी रहन सहन है इसके प्रति काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव देखे जा सकते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अभी जैसे मैंने कहा कि इनके जो बोलना होता है, वाणी होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। ग्रास्पिंग या फिर आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति भी काफ़ी इनमें अच्छी देखी जा सकती है। अब यहाँ पर ये जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा बोलने के बाद भी अपने मन की जो बात है वो जल्दी से शेयर नहीं करते, हालांकि कभी शेयर नॉर्मली नहीं करती। इसके पीछे कारण भी यही होता है कि अगर मैं पूरी बात सामने वाले को शेयर कर दूँ या फिर मेरे वीकनेस सामने वाले को शेयर कर दूँ तो सामने वाला जो व्यक्ति है उसका अलग तरह से इस्तेमाल कर सकता है। और इसी वजह से ये जो राशि है सिक्योरिटी होती है, जल्दी से ओपन अप नहीं होती और किसी के साथ ज़्यादा ओपन नहीं होती। ये जो राशि है, मतलब जो कन्या राशि है, वो प्रैक्टिकल भी देखी जा सकती है। मतलब पैसे कहाँ पर खर्च करने हैं, कैसे खर्च करने हैं, किस तरह से खर्च करने हैं, कहाँ मतलब किस तरह से अर्न करना है, किस तरह से उसकी इन्वेस्टमेंट करनी है, इसके बारे मामले में इसका जो दिमाग होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। अब ये बात इनमें बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। उसके बाद इनमें जो शारीरिक जो मेहनत करने की बात होती है वो थोड़ी सी कम होती है, मतलब फिजिकल स्ट्रेंथ इनमें थोड़ी कम देखी जा सकती है। बहुत ज़्यादा मेहनत के जो काम है वो जो ये जो राशि है वो नहीं करती। लेकिन जो बौद्धिक या फिर इंटेलेक्ट लेवल की जो भी फील्ड है इसमें ये जो राशि है वो काफ़ी आगे बढ़ सकती है। तो ये बात इनमें ज़्यादा देखी जा सकती है। थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल इनमें कम होता है, मतलब किसी भी मसले पर अगर इनको डिसीजन लेना है तो जल्दी से डिसीजन नहीं ले पाते, मतलब डिसीजन लेना है नहीं लेना उसी डिलेमा में रहते हैं, उसी कश्मकश में रहते हैं। और इसके पीछे और एक कारण होता है कि इनका यह हमेशा यह मानना होता है, काफ़ी ज़्यादा ये जो राशि क्यूरियस होती है, तो कोई भी अगर मैं डिसीजन लेता हूँ तो वो हंड्रेड परसेंट सही हो जाए, इस वजह से बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालते हैं, बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं। और जब भी किसी मसले पर अगर आप बहुत ज़्यादा विचार करते हो थोड़ा सा नेगेटिव हो जाते हैं या फिर समय उससे ज़्यादा लगता है, और नेगेटिव होने के कारण आप जल्दी से किसी भी मसले पर निर्णय नहीं ले पाते। इस वजह से होता क्या है कि निर्णय क्षमता इनमें थोड़ी सी कम देखी जा सकती है, आ, मतलब इन्होंने इसके ऊपर थोड़ा सा काम करना ज़्यादा आवश्यक है। लेकिन ऐसे क्षेत्र जिसमें इंटेलेक्ट लेवल काफ़ी अच्छी होनी चाहिए फिर अच्छी होती है, उसमें एजुकेशन का फील्ड है, कॉमर्स का फील्ड है, अकाउंट्स का फील्ड है, टूरिज्म इंडस्ट्री है या फिर हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री है, होटल इंडस्ट्री है, और ऐसे जो करियर है जिसमें कमीशन की बातें होती है, इसमें ये जो राशि है वो बहुत ही आगे बढ़ सकती है। और इसी प्रकार के जो करियर है वो चूज भी कर लेते हैं। बहुत दफ़ा ऐसा भी देखा जाता है कि जो कन्या राशि के जो व्यक्ति होते हैं उनके मल्टीपल इनकम सोर्सेस होते हैं, मतलब एक ही इनकम सोर्स पे वो टिके नहीं रहते। हालांकि पैसे के प्रति इनकी जो अट्रैक्शन होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। इस वजह से पैसे के मामले में किसी प्रकार, प्रकार की बड़ी दिक्कत इस राशि को वैसे देखी नहीं जा सकती काफ़ी ज़्यादा, लेकिन डिप्लोमेटिक नेचर इनका बहुत ही ज़्यादा देखा जा सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो अभी तक आपको समझ में आ चुका होगा कि जो कन्या राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो इनका व्यक्तित्व किस प्रकार का, थोड़ा सा सहमे सहमे होता है, थोड़ा सा इनमें कॉन्फिडेंस कम होता है, थोड़ा सा किसी मतलब रिस्क लेने में जो राशि है वो आगे नहीं बढ़ती, क्योंकि रिस्क में होता क्या है कि आपकी डिसीजन पावर काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, या फिर किसी भी प्रकार का इंडिपेंडेंट अगर आपको बिजनेस करना है तो उसमें आपकी डिसीजन पावर काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। अगर आप में डिसीजन नहीं है तो आप जल्दी से किसी भी मसले पर डिसीजन नहीं ले, ले सकते। तो होता क्या है कि आप बिजनेस में जल्दी आगे नहीं बढ़ पाते। इसी वजह से यह जो व्यक्ति है बिजनेस में इंडिपेंडेंटली काम करने में थोड़े से प्रॉब्लम इनको आ सकते हैं। अब हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में ग्यारहवें स्थान में आने वाली राशि है पुरुष राशि। इस राशि का जो स्वामी है वो शनि है। इस राशि का जो तत्व है वो वायु तत्व है और स्थिर स्वरूप यह राशि। इस राशि के जो दो भाव है, दो जो गुण है वो काफी ज्यादा पाए जाते हैं। पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो राशि है डिसिप्लिन राशि है, काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन है। और ये जो राशि है तथ्य पर, तर्क पे ऊपर, तर्क के ऊपर, लॉजिक के ऊपर चलने वाली राशि है। सबसे इंपॉर्टेंट पहले तो इनका जो रहन सहन होता है, इनका जो रहन सहन होता है सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग जो कहावत होती है उससे ज़्यादा मेल खाता है। मतलब इनके रहन सहन से आपको पता नहीं चलेगा कि इनके फाइनेंशियल स्टेटस कितना अच्छा है। तो ये है, जब भी आप इनसे कम्युनिकेट करेंगे इसके बाद ही आपको पता चलेगा। बहुत ही नॉर्मल इनका जो रहन सहन है, कॉमन रहन सहन इनका देखा जा सकता है। लेकिन जब भी आप इनसे बातचीत करो इसके बाद आपको पता चलेगा कि इनकी इंटेलेक्ट की जो डेप्थ है वो कितनी है। मतलब हमेशा ये जो व्यक्ति होते हैं थोड़ा सा आगे सोचते हैं। तो जब भी आप इनसे बातचीत करो तो आपको समझ में नहीं आएगा कि ये जो व्यक्ति है किस प्रकार की बातें कर रहा है, आपको नहीं ये कर रहा है। लेकिन कई सालों के बाद आपको सम-, समझ में आ जाएगा कि ये जो व्यक्ति कह रहा था उसमें कितनी सच्चाई ही थी। तो इसी प्रकार और ये जो व्यक्ति है मतलब कुंभ राशि के जो व्यक्ति है वो मितभाषी होते हैं, ज़्यादा नहीं बोलेंगे। अगर स-, अगर आप उनसे कुछ पूछते हो और बोलने की अगर कोई ज़रूरत है तो भी तो ही ये जो राशि है वो बोलेगी, अन्यथा ये जो राशि है वो चुप रहना ज़्यादा पसंद करती है। लेकिन काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन इनमें देखा जाता है, बहुत ही ज़्यादा। मतलब ये जो डिसीजन डिसिप्लिन की बातें हैं वो घर पर भी होते हैं, जहाँ पर ये काम करते हैं वहाँ पर भी होते हैं। छोटे-छोटे मतलब घर की जो छोटी-छोटी जो वस्तु है तो वो जो वहाँ की जहाँ से ली है वहाँ पर ही होनी चाहिए, वो यहाँ पर टस मस हो गई तो इनका मतलब गुस्सा है वो ज़्यादा देखने लायक होता है। और खुद पर खुद भी उसी प्रकार से होते हैं, इसलिए जो व्यक्ति होते हैं वो सामने वाले व्यक्ति से भी इसी प्रकार की जो बातें हैं वो एक्सपेक्ट करते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात इसी वजह से होता क्या है कि घर, घर के जो लोग होते हैं उनके साथ इनकी जो म्यूचुअल रिलेशनशिप है वो नॉर्मल नहीं रहते, क्योंकि डिसिप्लिन में चलने वाली राशि है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात जो मैंने कही कि लॉजिक इनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो राशि है बुद्धिवादी राशि है, हालांकि का अन्य भी जो राशि है मतलब मिथुन राशि है, कन्या राशि है, तुला राशि है, ये भी जो राशि है बुद्धिवादी है या फिर बौद्धिक है, लेकिन यह जो मतलब कुंभ राशि इनमें इनकी जो बुद्धि होती है सबसे ज़्यादा होती है, इसी वजह से तर्क पे ऊपर चलने वाली राशि है। कोई भी अगर रिचुअल्स आपके घर में अगर कई कई दिनों से, कई सालों से या सदियों से अगर चलता है आया है, लेकिन ये जो राशि है वो इससे मान्य नहीं करेंगे जब तक कि इनको वो नहीं चल लगता कि उस रिचुअल में कुछ है, कुछ लॉजिक है। तो लॉजिक पर, जैसे मैंने कहा कि लॉजिक पर ही चलने वाली ये राशि है, काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन होती है। और ये जो राशि है इनमें कमिटमेंट काफ़ी अच्छी देखी जाती है। अगर इन राशि ने कभी कमिटमेंट कर दी तो इसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाती है। नॉर्मली इनकी जो लाइफ होती है वो काफ़ी ज़्यादा शेड्यूल होती है, मतलब सुबह से लेकर शाम तक या फिर रात तक किस तरह से एक दिन होना चाहिए, और इनका जो जीवन होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा शेड्यूल होता है। मतलब इनका जीवन देखकर इसके इसके एग्जाम्पल दिए जा सकते हैं कि आपको किस तरह से जो लाइफ है वो चलनी चाहिए, मतलब टस से मस नहीं होंगे ये जो राशि। और लेकिन और ये जो राशि है, इस राशि के बारे में और एक जो बात होती है वो देखी जा सकती है। ये जो राशि है वो मतलब जो आ, काम या फिर जॉब होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा सेटल हो सकती है, क्योंकि इनके अपने मायने होते हैं कि किस तरह से लाइफ को आगे बढ़ाना है। बिजनेस में ये जो राशि है वो आगे नहीं बढ़ सकती, क्योंकि बिजनेस के लिए आप बहुत ज़्यादा अगर डिसिप्लिन होते हैं तो आपकी जो सोच होती है, क्रिएटिविटी होती है, वो आप में ज़्यादा देखी नहीं जाते हो। तो और ये थोड़ा सा अलग बात है कि इस राशि में क्रिएटिविटी ज़्यादा देखी नहीं जाती। और मतलब आप इनको जो भी काम करो, करो कहो तो वो काफ़ी ईमानदारी पूरा करेंगे, पूरी डेडिकेशन से पूरा करेंगे और हर दिन मतलब काम चाहे कैसा भी हो मतलब वो, लेकिन वो काम तो पूरा कर ही लेंगे और हमेशा एक ही तरह का काम कई सालों तक करने वाली ये राशि है। इसमें इनको ये नहीं लगता, ऊब नहीं जाते। तो ये बात इनमें देखी, इनमें कमिटमेंट बहुत अच्छी देखी जाती है। डिसिप्लिन होने के कारण ये जो राशि है इनका जो जीवन चरित्र होता है वो काफ़ी एग्जाम्पल देने लायक होता है। तो इसी प्रकार की ये जो राशि होती है थोड़ी सी तीखी मानी जा सकती है, क्योंकि कभी-कभी इनकी जो वाणी होती है कम बोलने वाले होते हैं, टू द पॉइंट बोलने वाले होते हैं, उसके वजह से कभी-कभी तीखी भी हो सकती है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि कन्या राशि और कुंभ राशि यदि प्रेम विवाह में होंगे तो बातें क्या-क्या हो सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात अभी तक आपको पता चलेगा चला होगा कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है इन दोनों राशि में। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात इनकी जो बोलना होता है, कन्या राशि के जो पूरा जो इनका जो अस्तित्व होता है या फिर इनका जो पूर्ण व्यक्तित्व होता है वो बोलने के ऊपर, वाणी के ऊपर ही ज़्यादा डिपेंड करता है। उसी से रिलेटेड इनका जो का मतलब इनका जो करियर होता है वो भी देखा जा सकता है। अब ये जो बात होती है वो कुंभ राशि में देखी नहीं जाती। कुंभ राशि बहुत कम बोलने वाली होती है, लेकिन काम पर ऊपर ज़्यादा दूर दूर रखने वाली होती है। फिजिकल एबिलिटी से देखा जाए तो कन्या राशि की जो फिजिकल एबिलिटी है वो थोड़ी सी कम देखी जा सकती है, कुंभ राशि में वैसे देखी नहीं जाए। डिसिप्लिन का जो बात होती है वो कन्या वो कुंभ राशि में काफ़ी अच्छी होती है, कन्या राशि में उतनी नॉर्मल देखी नहीं जाती। लेकिन दोनों राशि के बारे में अगर देखा जाए तो पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन दोनों राशियों को नहीं आते, लेकिन सोच जो होती है, जीवन के प्रति जो दृष्टि होती है वो काफ़ी अलग देखी जा सकती है। अब हम चर्चा करेंगे कि विवाह के बाद सबसे महत्वपूर्ण बात आती है वो होता है लैंगिक सुख। तो लैंगिक सुख के बारे में अगर देखा जाए तो कन्या राशि जो होती है लैंगिक सुख के बारे में बहुत ज़्यादा बोलेगी, लेकिन प्रत्यक्ष रूप में एक्टिव होना कन्या राशि को उतना नहीं जमता। अब ये जो बात है वो अगर कुंभ राशि के बारे में अगर देखी जाए तो कुंभ राशि जो है वो जैसे मैंने शुरुआत में कहा मित भाषी होते, ज़्यादा नहीं बोलेंगे, लेकिन इनका जो लैंगिक सुख के प्रति इनका जो अट्रैक्शन या फिर एक्टिवनेस होता है वो काफ़ी ज़्यादा देखा जा सकता है। अब ये जो बात है दोनों राशियों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, लेकिन इसके ऊपर अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से बात कही जाए तो वो सॉर्ट आउट हो सकती है। इसके बावजूद अगर आपके वैवाहिक जीवन में किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आते हैं तो आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक हो जाती है, क्योंकि जो राशियाँ होती है सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है होती है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त भी काफ़ी ज़्यादा बहुत मतलब अन्य नौ ग्रह तो एक करीबन ग्यारह ग्रह होते हैं और वो ग्यारह ग्रह अपने अपने तरीके से कुंडली पर असर देते हैं। वो उसके असर क्या है, किस प्रकार के हैं, आपकी कुंडली देखकर उसके बारे में ज़्यादा कहा जा सकता है।
तो दोस्तों, ये था कन्या और कुंभ राशि का अगर प्रेम विवाह का वैवाहिक सहजीवन किस प्रकार का होगा, इस विषय पर चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।